Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। ये पैटर्न हमारा सिंगल कलर में है। आप इस पैटर्न को किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, girls sweater, baby sweater और GENTS SWEATER बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद पैटर्न की फर्स्ट रो। अब फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेना है और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है इस तरीके से। सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएँगे और फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो, सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से सेकंड रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से थर्ड रो को हमने फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट हमने चार फंदों में पैटर्न डालना है, तो देखिए चारों फंदों को आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है ये खाली जगह, इसके चेन में नीचे आएंगे। देखिए फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, फोर्थ होल में हम सिलाई डालेंगे और एक मीडियम लूज फंदा बना लेंगे। ये देखिए मीडियम लूज फंदा बना लेना है इस तरीके से और एक फंदा सीधा बुन लेंगे। ये एक फंदा हमने सीधा बुन लेना है। अब देखिए नेक्स्ट तीन फंदे छोड़ के स्पेस में आएंगे, फिर स्पेस में आते हुए ऐसे चेन में नीचे आएंगे, first, second, third, third hole में हमने सिलाई डालनी है, एक मीडियम लूज फंदा बना लेना है इस तरीके से। और देखिए फिर हमने एक फंदा सीधा बुन लेना है, एक फंदा सीधा बुना। फिर देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे छोड़ के स्पेस में आना है, फर्स्ट और सेकंड होल में, सेकंड होल में हमने सिलाई डालनी है, एक फंदा बनाना है मीडियम लूज और एक फंदा सीधा। फिर फर्स्ट फंदे को छोड़ेंगे और देखिए फर्स्ट होल में आना है और एक फंदा बना लेना है मीडियम लूज और इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो गया। अब नेक्स्ट देखिए हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है, चार फंदों को आगे करेंगे। ये देखिए, और देखिए जो स्पेस में देखिए खाली जगह पे आके ऐसे चार फंदे आगे किए और ऐसे खाली जगह में नीचे आएंगे चेन में और देखिए फोर्थ होल में हम सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। इस तरीके से हमने एक फंदा बना लेना है, फिर एक फंदा सीधा बुन लेना है, एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट तीन फंदों को आगे करेंगे और ऐसे चेन में आएंगे और थर्ड होल में हमने सिलाई डालनी है और एक मीडियम लूज फंदा बना लेना है। फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए दो फंदे आगे करेंगे, ऐसे चेन में आएंगे नीचे और सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए फर्स्ट होल में हम सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे और देखिए नेक्स्ट फंदे को सीधा बुन लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट देखिए सेम प्रोसेस रिपीट होगा। अब देखिए फोर्थ होल में आएँगे, ऐसे स्पेस में आते हुए ऐसे चेन में आएँगे और फोर्थ होल में सिलाई डालेंगे। फोर्थ होल में हमने सिलाई डालनी है, एक मीडियम लूज फंदा बनाना है और एक फंदा सीधा बुन लेना है। अब नेक्स्ट देखिए तीन फंदे आगे करेंगे और ऐसे चेन में आएँगे, थर्ड होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएँगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब नेक्स्ट देखिए ऐसे चेन में आएँगे, सेकंड होल में, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएँगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए फर्स्ट होल में सिलाई डालेंगे और एक फंदा बनाएँगे और फिर सिलाई वाला फंदा सीधा बुनेंगे। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएँगे और फ्रंट साइड से अपनी फिफ्थ रो कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और नेक्स्ट हमने दो फंदे उल्टे बुन लेने, एक और दो, दो फंदे उल्टे बुने। अब देखिए नेक्स्ट बुना हुआ फंदा और एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे तो देखिए दो का एक कर लेंगे। नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है, एक बुना हुआ फंदा और एक एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा, दो का एक कर लेंगे, दो का एक कर लेना है। सेम प्रोसेस को हमें रिपीट करते जाना है और रॉन्ग साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए ये रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और सेवन्थ रो को हमने फ्रंट साइड से सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है फर्स्ट रो की तरह।
ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से एट्थ रो, एट्थ रो को हम सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए नाइन्थ रो, अब नाइन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने नाइन्थ रो को फर्स्ट रो की तरफ सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से टेंथ रो, टेंथ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से टेंथ रो को हमने सेकंड रो की तरफ उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो, इलेवेंथ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और नेक्स्ट हमने तीन फंदे सीधे बुन लेने हैं, एक, दो और तीन। तीन फंदे हमने सीधे बुने। अब नेक्स्ट हमने चार फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे आगे करेंगे और देखिए दो फंदे हमारे इस फ्लावर के हैं और दो फंदे इस फ्लावर के हैं। इन चारों फंदों में हमें पैटर्न डालना है। तो देखिए स्पेस में आएंगे और ऐसे चेन में नीचे आएंगे। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड होल को छोड़ के फोर्थ होल में हमें सिलाई डालनी है और एक मीडियम लूज फंदा बना लेना है। एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए तीन फंदे छोड़ के ऐसे स्पेस में आएंगे, थर्ड होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर सेकंड होल में आएंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर देखिए फर्स्ट होल में आएंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे और एक फंदा सीधा बुन लेना है।
ये देखिए, अब नेक्स्ट देखिए सेम प्रोसेस रिपीट होगा। चार फंदे छोड़ेंगे, ऐसे चेन में आएंगे और देखिए फोर्थ होल में हमने सिलाई डालनी है, एक मीडियम लूज फंदा बना लेंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे, फिर तीन फंदे छोड़ेंगे और स्पेस में आएंगे और स्पेस में आते हुए ऐसे चेन में आएंगे, थर्ड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे, फिर सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे, फिर फर्स्ट होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे और फर्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमारा ये पैटर्न आने लग जाएगा। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए हमने फ्रंट साइड से अपनी इलेवेंथ रो कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से ट्वेल्थ रो, पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेना है। अब देखिए ये जो नेक्स्ट फंदा है इसके साथ हमें इस एक्स्ट्रा फंदे को भी बुन लेना है। तो दो फंदे एक साथ बुनेंगे इस तरीके से। देखिए दो का एक करेंगे, नेक्स्ट देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा, एक बुना हुआ फंदा, दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट दो का एक करेंगे, फिर दो का एक, दो का एक कर लेना है। सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे और रॉन्ग साइड से अपनी ट्वेल्थ रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टीन रो, अब थर्टीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। थर्टीन रो को हमने फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। बैक साइड से देखिए जो हमारी फोर्टीन रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.